उनके mind में क्या चल रहा है आपके लिए, दिल से चुनिए कोई एक तस्वीर। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए कि उनके mind में क्या चल रहा है आपके लिए। आपके सामने तीन तस्वीरें हैं, तीन नंबर हैं, जो आपको ज़्यादा आकर्षित करे उसे आप चुन लीजिए, या तस्वीर भी चुन सकते हैं या फिर नंबर भी, और फिर अपनी रीडिंग देख लीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड किया कीजिए उनके लिए जिन्हें भी आप मानते हैं। Thanks to God लिखें, thanks to universe लिखें, जिस भी धर्म के आप हैं, जिस किसी को भी आप मानते हैं उनके लिए हमेशा thanks ज़रूर लिखें, क्योंकि जब आप उनके लिए thanks लिखते हैं, ग्रेटिट्यूड सेंड करते हैं, तो आपको उनकी बहुत सारी ब्लेसिंग मिलती हैं। एक रिक्वेस्ट और है कि अगर आपसे ऑप्शन नंबर वन आपने चुना है और उससे रीडिंग मैच नहीं हो रही है तो ऑप्शन नंबर टू भी सुन लिया कीजिए या ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है और यहाँ बहुत सारे लोगों की एनर्जी होती है। सारी चीज़ें आपसे मैच कर जाएं ये ज़रूरी नहीं, और हो सकता है आपने ऑप्शन चूज़ करने में गलती कर दी हो तो आप दूसरा सुनकर जब आप देखेंगे तो वो आपसे पूरा मैच कर सकता है, इसलिए आप ऐसा भी कर सकते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। तो अगर आपने चुन लिया है ऑप्शन तो आप अपनी रीडिंग देख सकते हैं, और जिस किसी ने भी चुना है ऑप्शन नंबर वन को और जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन के mind में क्या चल रहा है, वो क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, सब कुछ बताएंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि और एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, धनु राशि की एनर्जी थोड़ा सा कम है। यहाँ पर बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की। डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की सत्रह तारीख, आठ तारीख, तीस तारीख, चार तारीख, तेरह तारीख, पंद्रह तारीख, ग्यारह तारीख, दो तारीख, चौबीस तारीख और छब्बीस तारीख, ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं। अब बात कर लेते हैं बर्थ मंथ की। आपका या आपके पर्सन के जन्म का महीना हो सकता है मई, अक्टूबर, मार्च, अगस्त और जनवरी, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात करें तो नेम के इनिशियल में हो सकता है J, R, F, P, D, N, वी, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। कंडीशन की बात कर लेते हैं तो आपके पर्सन की जो मूड है बहुत ज़्यादा स्विंग होता रहता है। कभी बहुत ज़्यादा अच्छे मूड में होते हैं तो आपसे बहुत सारी प्यार भरी बातें करेंगे, बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे, बहुत सारे वादे करेंगे और जब इनका मूड अच्छा नहीं होता है तो बहुत रूड बिहेवियर करते हैं, कुछ भी बोल देंगे गुस्से में। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये आपको प्यार नहीं करते, प्यार तो बहुत करते हैं, लेकिन इनका अपने आप पर कंट्रोल नहीं रहता है। बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हैं, कहीं से भी अगर ईगो हर्ट हो गया इनका तो ये बहुत गुस्सा हो जाते हैं और फिर ये आपसे अच्छे से बात नहीं करते हैं। अगर ये बहुत बिज़ी हैं किसी काम में और आप फ़ोन भी करते हैं तो हो सकता है रिप्लाई ना करें, या तो फिर फ़ोन उठाकर भी आपसे कुछ ऐसा कह दें कि आपका दिल दुख जाए, आपको रुला दें। तब इन्हें इस बात की कोई तकलीफ़ नहीं होती कि इन्होंने गलत किया है, इन्हें एहसास नहीं होता है। इस तरह से आपके पर्सन का मूड जो है बहुत जल्दी जल्दी बदलता है और आप जो हैं बहुत सीरियस हैं इस रिलेशनशिप के लिए। आपको ऐसा लगता है कि गॉड ने अगर आप दोनों को मिलाया है तो इसके पीछे कोई ना कोई वजह होगी और आप बहुत सीरियसली अपने इस रिश्ते को निभाने की पूरी कोशिश करते हैं। आप अपनी तरफ से फुल एफर्ट्स डालते हैं और आपके जो पर्सन है बहुत लापरवाही दिखाते हैं, उन्हें जो अच्छा लगता है वो वही करते हैं और कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करते और उस रिश्ते के लिए वो अपनी तरफ से कोई भी एफर्ट्स नहीं डालते हैं। अब आपकी एनर्जी ये हो गई है कि आपने सोच लिया है कि जो होना होगा वही होगा। अब आप इनके सामने रोते नहीं, अपना आ, दिल का हाल इन्हें नहीं कहते। पहले आप जैसे बता दिया करते थे, बहुत क्लोज़ आपके दिल के बहुत करीब थे, आज भी हैं, पर आप जैसे सारी बातें इनसे शेयर करते थे, आप जो भी फील करते थे, पर अब आपने वो सब कम कर दिया है और आपने सारी चीज़ें जैसे ईश्वर पर छोड़ दी हैं कि अब जो आपको करना है, जो आपको सही लगे वही आप करें। और जैसे लाइफ को आपने उसके हाल पर छोड़ दिया है क्योंकि अब आपके हाथ में कुछ नहीं है। आपने बहुत ट्राई कर लिया, आपने बहुत एफर्ट्स डाल लिए इस रिश्ते को संभालने के लिए, पर आपको इसमें कुछ पॉजिटिव होते हुए नहीं दिखा, इसलिए आपने वक्त के ऊपर छोड़ दिया कि अब जो होना है वही हो। और आपके जो पर्सन है उनसे जब ऐसा उनको लगने लगा कि आपने उनसे दूरियाँ बना ली हैं, आप जैसे उनसे कम बात करने लगे हो, तो धीरे धीरे जैसे उन्हें एहसास हुआ आपके प्यार का, आपकी अहमियत का, अब वो आपकी वैल्यू समझ रहे हैं धीरे धीरे। हो सकता है, देखिए बहुत सारे लोगों के लिए तो लग रहा है कि जैसे उनके पर्सन ने उनको ब्लॉक कर दिया है, अभी नो कांटेक्ट की सिचुएशन भी दिख रही है, बात नहीं कर रहे हैं, ऐसा भी है कुछ लोगों के लिए, पर फिर भी अब वो धीरे धीरे सुधर रहे हैं। सुधर रहे हैं मतलब अब आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, आपकी याद कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं। हो सकता है कि कुछ इनके फ्रेंड्स थे जो उन्हें मिसगाइड किया करते थे, गलत रास्ते पर ले जाते थे या आपके ख़िलाफ़ इनको भड़काते थे, और अब उन्होंने दूरियां बनाई हैं ऐसे लोगों से। अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि आप उनकी ज़िंदगी में बहुत इम्पोर्टेंट हैं। अगर आप वापस आ जाते हो तो जैसे बहुत कुछ उन्हें मिल जाएगा, बहुत सारी खुशियाँ उनकी लाइफ में आ जाएंगी, कोई अपना उन्हें मिल जाएगा। वो बहुत मिस कर रहे हैं आपको। एक अपनापन जो आपसे मिलता था वो अब उन्हें किसी से नहीं मिलता। बहुत अकेलापन, बहुत खालीपन उन्हें लग रहा है आपके बिना अपनी लाइफ में। हो सकता है वो मेडिटेशन करने लगे हैं, अपनी एनर्जी को बैलेंस कर रहे हैं और ईश्वर से मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि आपको भी एहसास हो जाए कि अब वो आपको बदले हुए इंसान के रूप में दिखाई दें। वो ईश्वर से यही प्रार्थना कर रहे हैं कि आपको एहसास हो जाए कि आप चेंज हो गए हैं उनके लिए, क्योंकि ईगो है अभी भी, वो आपके पास आके सॉरी नहीं बोलना चाहते हैं। दिल ही दिल में आपको पसंद करने लगे हैं। हो सकता है आपको अनब्लॉक भी करें बहुत जल्दी, या तो फिर एक मैसेज आपको ड्रॉप कर सकते हैं। यही वो बहुत ज़्यादा हुआ तो ये कर सकते हैं, या तो फिर किसी और के थ्रू आपको मैसेज भेज सकते हैं कि आपसे एक मुलाकात करना चाहते हैं। ये मैसेज आपको बहुत जल्द उनका आ सकता है। तो उनके mind में अभी जो चल रहा है वो यही है कि बहुत पॉजिटिव हो गए हैं आपके लिए, आपके इम्पोर्टेंस को समझने लगे हैं, आपकी वैल्यू को समझने लगे हैं। भले ही अपने मुंह से वो ना बोल पाएँ, पर उन्हें अपनी गलतियों का बहुत पछतावा है, बहुत रिग्रेट है कि उन्होंने आपको इतना रुलाया, इतना परेशान किया है।
वो ये भी जानते हैं कि आपके सिवा कोई और नहीं है ऐसा जो उनकी इतनी गलतियों को माफ़ कर सकेगा, पर आप, आप उनकी हर गलती को माफ़ करेंगे। उनको इतना यकीन है, उनको यकीन है कि आप आज भी उनका इंतज़ार कर रहे हैं। उनको पता है कि आपकी लाइफ में उनके सिवा कोई नहीं जो उनके इतने करीब हो। इस तरह से बहुत पॉजिटिव एनर्जी आपके पर्सन की। एक बात और यहाँ पर लग रही है कि अगर आपके पर्सन मूव ऑन कर गए थे इस रिश्ते से लंबे समय के लिए और किसी और के साथ आगे बढ़ गए थे अपनी लाइफ में, तो भी वो आपके पास वापस लौटने के बारे में सोच रहे हैं। अभी वो आपको याद कर रहे हैं। अगर वो शादी कर चुके थे किसी और के साथ तो हो सकता है उनके पार्टनर के साथ उनकी नहीं बन पा रही है अच्छे से, उनकी फैमिली लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, कुछ भी ऐसा हुआ है कि वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। बात कर लेते हैं सेकंड नंबर की। अगर आपने चुना है नंबर टू और आप जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन के mind में क्या चल रहा है इस वक्त, वो क्या महसूस करते हैं, क्या सोचते हैं आपके बारे में, सब कुछ बताएंगे। सबसे पहले साइन और एलिमेंट की बात कर लेते हैं तो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, वो है कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, Pisces, Cancer, Scorpio, Gemini, Libra, Aquarius, Mithun, तुला, कुंभ राशि की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस तो हमने पहले ही बता दी। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, धनु राशि की एनर्जी भी यहाँ पर है। ऑल साइन और एलिमेंट यहाँ पर इक्वल है। बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की। पंद्रह तारीख, सात तारीख, सत्ताईस तारीख, नौ तारीख, तीन तारीख, तेईस तारीख, इक्कीस तारीख, बारह तारीख, ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं। अब बात कर लेते हैं बर्थ मंथ की। तो बर्थ मंथ हो सकता है अप्रैल, नवंबर, सितंबर, फरवरी, जुलाई और जून, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात करें तो नेम के इनिशियल में हो सकता है O, K, I, P, Y, U, S, F, और एम, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। कंडीशन की बात करें तो आपके जो पर्सन है वो कुछ इस अलग ही तरह का बिहेवियर करते हैं। देखिए, ये आपके पुराने फ्रेंड्स हो सकते हैं, ये आपके कोई दूर के रिलेटिव हो सकते हैं, आपके मिलने जुलने वालों में से ही हैं, पर अभी इनका व्यवहार जो है थोड़ा बदला हुआ आपको लगता है, उनकी बातें कुछ बदली बदली लगती हैं। तो आप बस यही देखने, यही जानना चाहते हैं कि आखिर ये क्या सोचते हैं, ये इनका व्यवहार अचानक से क्या बदल गया, क्यों बदल गया, क्या कारण है। तो हम आपको सब कुछ बताएंगे। आपके ये जो पर्सन हैं उनके अंदर जैसे अभी आपके प्रति जो फीलिंग्स हुई हैं, जो ऐसे चेंजेस हुए हैं, वो इस तरह से अचानक से जो बदलाव आया है उसके पीछे एक बड़ी वजह है। हो सकता है कि इन्होंने लाइफ में अपनी जो उनकी पर्सनल रिलेशनशिप थे किसी और के साथ, या तो वो आ, किसी और के साथ रिलेशनशिप में थे, या तो ये मैरिड हैं, तो ऐसा कुछ ना कुछ इनकी ला पास्ट लाइफ में चल रहा था। और जैसे वो एक साइकिल का एंड हुआ है और अभी वो अपनी लाइफ में उन परेशानियों से, उन उलझनों से निकलकर एक खालीपन उनकी ज़िंदगी में चल रहा था, एक अकेलापन वो महसूस कर रहे थे और अचानक ही उन्हें आप एक ऐसे इंसान के रूप में मिले जिसने उन्हें सहारा दिया है, जिससे बात करके उन्हें सुकून मिलता है। बस यही एक बात है कि एक बहुत अट्रैक्शन उन्हें आपके लिए फ़ील होता है। आपका नेचर, आपकी बातें जैसे हीलिंग करती हैं, बहुत पॉजिटिव एनर्जी है आपकी और यही पॉजिटिव एनर्जी उन्हें बहुत अट्रैक्ट कर रही है। तो आपने महसूस किया होगा पिछले कुछ दिनों से कि अचानक से इनके व्यवहार में बहुत बदलाव आया है, बहुत केयरिंग हो गए हैं, आपको बहुत ज़्यादा पूछते हैं किसी बात के लिए। हो सकता है आपको चाय या कॉफ़ी के लिए बोलते हो चलिए तो कहीं जाके चाय कॉफ़ी आपको ऑफ़र करते हैं, या तो फिर लंच के लिए कहीं ले जाना चाहते हैं, डिनर के लिए कहीं ले जाना चाहते हैं। इस तरह से आपने महसूस किया है कि अचानक ही इनका अटेंशन बहुत बढ़ गया है आपके लिए, बहुत केयरिंग हो गए हैं, आपके बारे में ज़्यादा बातें करने लगे हैं दूसरों से। आपने महसूस किया होगा कि ये धीरे-धीरे बहुत पॉजिटिव बातें करते हैं आपसे, आपसे अपने दिल की बहुत सारी ऐसी बातें शेयर करते हैं जो एक नॉर्मल से फ्रेंडशिप में ये बातें लोग जल्दी शेयर नहीं करते। तो आपको भी एहसास होने लगा है कि ये इंसान कुछ तो अलग फीलिंग रखता है आपके लिए।
हाँ, ये बिल्कुल सही है कि इनकी ज़िंदगी में जो एक खालीपन है, जो एक अकेलापन है, वो आपकी बातें, आपका साथ, वो सब खालीपन ख़त्म कर देता है इनकी लाइफ का। हीलिंग करती हैं आपकी बातें, जैसे हमने आपको बताया कि आप बहुत पॉजिटिव हैं, शायद बहुत पॉजिटिव एनर्जी है आपकी, और आप किसी भी प्रॉब्लम को, किसी भी टेंशन को इतना बड़ा नहीं मानते और इतना ही बनाते हैं कि आप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में हैं तो आप बहुत रोएंगे, आप बहुत परेशान हो जाएंगे। नहीं, आप बहुत नॉर्मल रहते हैं, आपकी एनर्जी बहुत बैलेंस है और यही चीज़ किसी को भी अट्रैक्ट कर सकती है। आपकी जो पर्सनैलिटी है वो इतनी अच्छी है कि बहुत सारे लोग आपसे इम्प्रेस रहते हैं। हो सकता है कि आप अपने काम में बिल्कुल परफेक्ट हों, हर कोई आपकी तारीफ़ करता हो। तो ये सारी चीज़ें एक इंसान को अट्रैक्ट करने के लिए बहुत होती हैं। आपकी ये जो पर्सन है आपको लेकर बहुत कुछ प्लानिंग कर रहे हैं फ्यूचर में, और ईश्वर से यही मांगते हैं कि आप बहुत खुश रहें, आपकी खुशियाँ मैनिफेस्ट करते हैं। इनको ऐसा लगता है कि अगर आप खुशी-खुशी इनको स्वीकार करेंगे तो बहुत अच्छा है, और अगर आप इन्हें रिजेक्ट कर देते हैं, अगर ये आपको प्रपोज़ करें और आपने रिजेक्ट कर दिया तो भी कोई बात नहीं, तो भी इन्हें तकलीफ़ तो होगी, लेकिन फिर भी ये एक अच्छे दोस्त बनकर रहे हैं, रहेंगे आपके साथ हमेशा, ऐसा सोचते हैं। बहुत पॉजिटिव हैं आपको लेकर, कोई भी यहाँ नेगेटिव एनर्जी नहीं है देखिए, और इस रिलेशनशिप में कुछ भी ऐसा नहीं है जो गलत हो। आपके जो पर्सन हैं जिनके बारे में भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं वो बहुत समझदार हैं, बहुत मैच्योर हैं, और कहना चाहिए कि वो स्पिरिचुअल भी हैं। उनका गॉड पर बहुत ट्रस्ट है, ईश्वर पर भरोसा रखते हैं और दिल के बहुत साफ़ हैं ये। इन्हें अभी हाल फ़िलहाल ही किसी से धोखा मिला है, या तो फिर इनका कोई आ, हो सकता है ये मैरिड हो और इनका डाइवोर्स का केस वेस चल रहा हो, तो वो अब सेटल हो गया है। जैसे जो ये डाइवोर्स चाहते हो तो वो इन्हें मिल गया है। इस तरह से इनकी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स जो चल रही थी उसका एंड हुआ है। तो कंडीशन यही है, आपके पर्सन अभी आपके बारे में बहुत पॉजिटिव हैं, बहुत कुछ चाहते हैं आपसे कहना। जब भी मौका मिलेगा ये आपसे ज़रूर कहेंगे। हो सकता है कि ये हंसी मजाक में ही कभी-कभी आप अपने दिल की बात कह दें आपसे। इन्हें इस बात का बड़ा डर है कि आप इन्हें रिजेक्ट ना करें। कर भी देते हैं तो भी मन को मार के जैसे रह जाएंगे, लेकिन वो इंतज़ार करते हैं कि सही समय आए जब ये आपसे अपने दिल की बात कह पाएँ, और ये उसी सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं।
I hope आप समझ गए होंगे कि इनकी क्या एनर्जी है, ये क्या सोचते हैं आपके लिए, क्या महसूस करते हैं। तो जब भी आपको प्रपोज़ करें, जब भी आपसे अपने दिल की बात कहें, तब आप थोड़ा सा सीरियस होकर इनकी बात सुने ज़रूर। फिर डिसीज़न लेना आपके ऊपर है कि आप क्या सोचते हैं, आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। किसी पर भी देखिए ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल सही बात है। किसी को भी दो दिन में आप नहीं समझ सकते हैं तो समझने के लिए थोड़ा वक्त ज़रूर देना चाहिए, थोड़ा वक्त लेना चाहिए। बहुत जल्दबाजी में कोई भी रिश्ता हमें नहीं बनाना चाहिए। इतना आप अपने आप में समझदार हैं, इतना स्ट्रॉन्ग आप पर्सनैलिटी हैं, तो आप इतना ज़रूर समझते होंगे। I hope आप समझ गए होंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें उनके लिए जिनको भी आप मानते हैं। Thanks to God, thanks to universe, thanks to angel ज़रूर लिखें। जय माता दी, जय श्री कृष्णा लिखें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी खुशियों का ख्याल रखिए। जय माता दी। बात कर लेते हैं ऑप्शन नंबर थ्री की। अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर थ्री और आप जानना चाहते हैं कि उनके mind में क्या चल रहा है इस वक्त, वो क्या सोचते हैं, सब कुछ बताएंगे। आपके जो पर्सन हैं उनकी क्या फीलिंग्स हैं, क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं दूसरों से, आपके बारे में क्या बात करते हैं, सब कुछ सब कुछ बताएंगे। बस आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। और बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, वो है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, धनु राशि थोड़ा सा कम है यहाँ पर। डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है छः तारीख, अठारह तारीख, बारह तारीख, नौ तारीख, छब्बीस तारीख, चार तारीख, चौबीस तारीख, इक्कीस तारीख, पंद्रह तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं। बर्थ मंथ की बात करें तो बर्थ मंथ में हो सकता है जुलाई, नवंबर, मार्च, अक्टूबर और सितंबर, ये बर्थ मंथ हो सकते हैं। नेम के इनिशियल की बात करें तो हो सकता है N, R, H, G, T, J, X, Q, N, ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं। कंडीशन कुछ इस तरह से है कि आपके, आप अपने लव रिलेशनशिप से जैसे परेशान हो चुके हैं। आपके पर्सन जो हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि आपको ना तो आगे बढ़ने देते हैं, ना ही आपको कमिटमेंट देते हैं। लंबे समय से आप इस रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ कमिटमेंट चाहते हैं, लेकिन आपके पर्सन हमेशा बचते हैं, जैसे टालते रहते हैं। और अब आप आज़ाद होना चाहते हैं, अब आप कहीं दूर चले जाना चाहते हैं, मन की शांति चाहते हैं। देखिए, बहुत उथल-पुथल रही है आपकी लव लाइफ में। आपके पर्सन ने आपको बहुत सारी वादे किए लेकिन एक भी नहीं निभाया है। बहुत झूठे वादे किए हैं, बहुत सारे ऐसी बातें हैं जो आप किसी से भी डिस्कस नहीं कर सकते हैं। आपका दिल बहुत दुखाया है इन्होंने। आपने जिसे अपने दिल के करीब समझा, जिससे अपने दिल की हर बात कही, लेकिन वही धीरे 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 आपसे दूरियाँ बनाता चला गया। और जब आप इनसे दूर होना चाहते हो, जब आप मूव ऑन करना चाहते हो, तो वो आपकी यादों से नहीं निकल रहे हैं। फिर आपकी लाइफ में आ जाते हैं और फिर आपकी लाइफ को डिस्टर्ब करते हैं। तो इस तरह से ऑन ऑफ की सिचुएशन चलती रहती है आप दोनों के बीच में। ये कभी आपको ब्लॉक कर देते हैं, कभी अनब्लॉक कर देते हैं, कभी आपसे आके बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें करेंगे और कभी आपसे झगड़ा करके दूर चले जाएंगे। तो इस तरह से आपकी लाइफ में जैसे इन्होंने तूफान सा ला दिया है। अब इनके mind में क्या चलता है आप ये जानना चाहते हैं, क्योंकि आप इनकी इन हरकतों से तंग आ चुके हैं। अब आप और बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। आपको लगता है कि आपको अपने कैरियर में आगे बढ़ना चाहिए या अपनी फैमिली के लिए कुछ करना चाहिए। आप दूसरी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए बहुत अवेयर हो रहे हैं, बहुत जागरूक हो गए हैं, लेकिन इसकी वजह से, इस रिलेशनशिप की वजह से आप कोई डिसीज़न नहीं ले पा रहे। आपको हम बता दें कि ये जो पर्सन है इनकी एनर्जी बिल्कुल भी मैच्योर नहीं है, इनकी एनर्जी बिल्कुल बैलेंस नहीं है। ये खुद भी अपने लिए कोई डिसीज़न नहीं ले पाते हैं। इन्हें हमेशा कन्फ्यूज़न रहता है, हमेशा इनके सामने दो ऑप्शन होते हैं और इनको समझ नहीं आता कि इन्हें क्या करना चाहिए।
ये अपनी फैमिली की सुने, ये आपके लिए कोई डिसीज़न लें कि ये क्या करें, इन्हें खुद नहीं पता है। और इसी वजह से ये अभी तक आपको ना तो कोई कमिटमेंट दे पाए हैं, ना ही कोई एक्शन ले पाए हैं आपके लिए। और फ्यूचर में भी लेंगे तो ये इस बात की कोई गारंटी नहीं है। ये बहुत कंफ्यूज रहने वाले हैं, तो हो सकता है कि ये इसी तरह से इस रिश्ते को बना के रखना चाहते हैं। ना तो इस रिश्ते को ख़त्म करना चाहते हैं और ना ही इसमें कोई कमिटमेंट करना चाहते हैं। बस जो चल रहा है वो ऐसे ही चलता रहे, उनकी ऐसी सोच है। और दूसरी तरफ आप हैं कि आपकी ज़िंदगी जैसे रुक सी गई थी इनकी वजह से। आप ना तो अपने कैरियर में ही कुछ अच्छा कर पा रहे थे, ना ही अपनी लाइफ में कुछ और कर पा रहे हैं। बस इनकी यादें हैं जो आपको रुलाती रहती हैं और आपको परेशान करती हैं। आप बहुत चाहते हैं कि आप अपने कैरियर में आगे बढ़ें, लेकिन आप नहीं कर पाते हैं। अब आपने हो सकता है कि डिसीज़न लिया है कुछ बहुत स्ट्रॉन्गली कि अब आप इनसे पूछेंगे या तो कमिटमेंट या तो फिर मूव ऑन। इस तरह से आपकी एनर्जी दिख रही है बहुत स्ट्रॉन्ग और आपकी जो पर्सन है कुछ नहीं बदलने वाला है इनके दिमाग में, इनके दिल में। ये जो जैसे हैं ये वैसे ही रहने वाले हैं आगे भी। इनसे आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखें, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। क्योंकि जो इंसान अभी तक कोई डिसीज़न नहीं ले पाया है तो आगे भी वो क्या कर पाएंगे इस बात की कोई गारंटी नहीं है। इनकी एनर्जी बिल्कुल भी बैलेंस नहीं है, हमने आपको पहले ही बताया है। अब आपके ऊपर है कि आपको क्या अपनी लाइफ में करना है, मूव ऑन करना है, इनका इंतज़ार करना है। इसी तरह से ये ज़िंदगी में हमेशा आपके साथ बिहेवियर करते रहेंगे, कभी कुछ नहीं बदलने वाला है। ये कोई एक्शन ले पाए स्ट्रांगली आपके लिए तो ये भी ज़रूरी नहीं है। इनके अंदर इतनी ताकत नहीं, इतनी हिम्मत नहीं। हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के तो पार्टनर अभी इंडिपेंडेंट ही नहीं है, ना खुद कमा रहे हैं, दूसरों पर डिपेंड है, अपनी फैमिली पर डिपेंड है। इस तरह से वो क्या आपके लिए कर पाएंगे? I hope आप समझ गए होंगे, आप बहुत समझदार इंसान हैं, ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। और आपकी जो एनर्जी है वो भी बहुत पॉजिटिव रहती है। बस अभी आपको बहुत बहुत ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस हो रहा है इसी की वजह से। यही सब जो है आप लाइफ में फेस करते करते आप परेशान हो चुके हैं। आप अब सिर्फ और सिर्फ इस टेंशन से जैसे मुक्ति चाहते हैं और इसीलिए आप एक चांस हो सकता है आप देना चाह रहे हो कि काश कि ये सुधर जाए और ये सब कुछ ठीक कर दें। आप गॉड से मैनिफेस्ट कर रहे हैं दिख रहा है यहाँ पर कि आप बहुत मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि काश सब कुछ ठीक हो जाए हमारी लाइफ में। आप चाहते हैं इसी इंसान के साथ लाइफ में आगे बढ़ें, बहुत अच्छे आपने सपने जो देखे थे उन्हें आप पूरा करना चाहते हैं, पर सारी बात हमारे हाथ में नहीं होती। कई बार वक्त के ऊपर चीज़ें छोड़ देनी होती हैं, कई बार हमें बहुत स्ट्रांग होकर डिसीज़न लेना होता है। तो ये आपके ऊपर है कि आपको क्या करना है। इनके मन में जो है वो हमने आपको बता दिया कि ये आज भी कंफ्यूज हैं, बहुत स्ट्रांगली एक्शन ले पाए, इनमें इतनी हिम्मत नहीं है। अब आपके ऊपर है कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब कोई रास्ता नज़र ना आए तो सब कुछ ईश्वर पर छोड़ दें और जो आप कर सकते हैं आप वो करें। आप अपना फ़र्ज़ निभाएं, आप अपने कैरियर में आगे बढ़ें, खुद को स्ट्रांग बनाएं, पॉजिटिव रखें, मेडिटेशन करें, अपनी एनर्जी को बैलेंस करें, सेल्फ लव करें। जब आप सेल्फ लव करते हैं तो यूनिवर्स, एंजल सब आपको सपोर्ट करते हैं। जो भी आप मांगते हैं वो आपको मिलता है। तो हमेशा पॉजिटिव रहें। I hope आप समझ गए होंगे। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय।